हेलो बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। बच्चों, मेरा नाम है छाया प्रतिभा खिलवार, आप लोगों की बायोलॉजी फैकल्टी। स्वागत करती हूँ आपके Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस पर। तो बच्चों, मैं आपको बता दूं, आज फिर हम एक नए टॉपिक की ओर चलेंगे जो कि है क्या, एम्नियोसेंटेसिस। बच्चों, आपको कुछ चीज़ बता दूं, ये Abhipsa टीम वर्क है जो कि सिर्फ आप लोगों के लिए है। आप बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर पढ़ाई कर सकते हैं, हमारे साथ यूं ही जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी प्रकार के टीचर्स मिलेंगे, आपके नाइन्थ के लिए, टेंथ के लिए, इलेवेंथ के लिए, ट्वेल्थ के लिए सारे आपको कोर्सेज मिलेंगे, टीचर्स मिलेंगे। बहुत ही अनुभवी जो शिक्षक है वहाँ से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए देर नहीं करते, सीधे हम अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं जो कि है क्या, एम्नियोसेंटेसिस। तो बच्चों, मैं आपको बता दूं एम्नियोसेंटेसिस क्या होता है। तो एम्नियोसेंटेसिस क्या होता है बच्चों, कुछ नहीं, ऐसा समझिए, आजकल महिलाएं जो होती है, जो महिलाएं होती है, जो गर्भवती महिलाएं होती है, उनको अगर आप देखे होगे तो पहले के टाइम पे क्या करते थे, जो पहले के टाइम लोग होते थे, अगर उन लोग भ्रूणी जांच करवाते थे, वो लोग क्या करते थे, जैसे आ, कुछ बड़े बुजुर्ग होते थे, उनको क्या चाहिए रहता है, हमारा बेटा वंश आगे बढ़ाएगा, हमारा पोता आगे वंश बढ़ाएगा, यही सब जानकारी देते थे और सबको यही कहते थे कि भाई आप बालक को पैदा करो, लड़कियों को मत करो। और लड़की पैदा हो भी गई तो उसे क्या कर देते थे, मार दिया जाता था। तो बच्चों, इस तरीके से जो घटनाएं होती है, इस तरीके की जो घटनाएं होती थी पहले के टाइम होती थी, अभी तो वो ऐसे तो कम हो गया है बहुत, लेकिन कुछ जगह पर भी आजकल देखने को भी मिलता है। तो उसी टॉपिक से रिलेटेड हम एक बात चर्चा करेंगे बच्चों, जो ही क्या, एम्नियोसेंटेसिस, जो कि है कक्षा बारहवीं का एक टॉपिक है एम्नियोसेंटेसिस। चलिए एक नज़र डालते हैं एम्नियोसेंटेसिस पर क्या होता है। तो बच्चों, आपको बता दूं, ये है एम्नियोसेंटेसिस। एम्नियोसेंटेसिस एक ऐसी विधि है बच्चों जिसमें गर्भ में पल रहे शिशु की भ्रूणी, जो भ्रूण है, देखिए ऐसा समझिए गर्भ है, यानी कि कोई माता है वो क्या है, गर्भवती है। तो गर्भवती जो महिला है बच्चों, उनमें जो शिशु है, शिशु की क्या करते हैं, उनमें अगर कोई भी गुणसूत्रीय, अगर कोई गुणसूत्रीय जो संरचना है या उसकी संख्या है, उसमें यदि असमानता आ जाए तो उसे हम क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, उसे असमानता का पता लगाया जा सकता है और पता लगाने के बाद उसे बाद में हम ठीक करा सकते हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ बच्चों, अगर आपके आसपास में कोई ऐसी महिला है जो गर्भवती है, हो सकता है उस महिला के जो गर्भवती महिला है उनका जो भ्रूण है, हो सकता है उसके क्रोमोसोमल कुछ असमानताएं आ जाए, यानी कि जैसे कि हमको पता है क्रोमोसोम्स की जो संख्या होती है 46 होती है, क्रोमोसोम्स की संख्या जो होती है 46 होती है, यानी कि 46 गुणसूत्र पाए जाते हैं। यदि उसमें एक बढ़ जाए यानी कि 47 हो जाए, या एक घट जाए यानी कि वो कितने हो जाए, 45 हो जाए, 45 हो जाए, तो ये क्या हुआ भाई, ये क्या हुआ, गुणसूत्र की संख्या में असमानता आ गई। या तो ये भी हो सकता है उनकी संरचना में, उनकी जो स्ट्रक्चर है उनमें भी चेंजेस आ सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं ना। मान लो जाए हम अभी ऐसे क्या है, स्वस्थ हैं, हो सकता है हमारा हाथ आड़ा पीछे तिरछा ऐसा हो जाए, कुछ और भी मानसिक वाले बीमारी हो जाए, तो ये क्या है, गुण सूत्र की संरचना में चेंजेस है, जिसके वजह से ये सारे जो बीमारियां हैं हमको बिल्कुल हो सकती है। ठीक है, तो इसी का पता लगाने के लिए एम्नियोसेंटेसिस जो विधि है वो अपनाई गई है। तो बच्चों इसमें क्या होता है, गर्भवती महिला जो रहती है तो गर्भ में पल रहा जो शिशु होता है उनकी ही गुणसूत्री संख्या या उनकी जो संरचना है उनकी ही असमानता का पता लगाया जाता है। तो बच्चों इसमें क्या होता है, जो भ्रूण होता है एक प्रकार के द्रव में वो घिरा रहता है। चलिए डायग्राम से दिखाएं तो ये क्या है, आपका माता है, माता का गर्भ है और गर्भ में ही क्या है, भ्रूण। देखिए किस प्रकार से ये उपस्थित है। ठीक, तो जो बच्चा होता है बच्चों एक एमनियोटिक फ्लूइड के द्वारा घिरा होता है। देखिए ये क्या है, पूरे एमनियोटिक फ्लूइड है जिसके द्वारा जो बच्चा है घिरा हुआ होता है। ठीक है, इसमें क्या करते हैं, इस एमनियोटिक फ्लूइड को इस इंजेक्शन की सहायता से, सीरिंज की सहायता से एमनियोटिक फ्लूइड को अलग कर दिया जाता है। ये फ्लूइड जो होता है बच्चों ये तरल पदार्थ होता है। अब ऐसा समझ लीजिए जैसे एक बॉल है, ठीक है, आ, उसमें पानी भर दिया गया है, ऐसा वाला बॉल जैसे होता है ना गुब्बारा, ठीक है, तो गुब्बारे में अपन पानी भर दिए हैं और गुब्बारे के अंदर क्या डाले हैं, एक छोटा सा बेबी है। ठीक, तो आप समझिए जो पानी है वो तरल माध्यम में है, सेम वैसे ही जो माता का, माता के गर्भ में जो बच्चा है एक तरल द्रव के द्वारा घिरा हुआ है। इसी द्रव को हम क्या कहते हैं, एमनियोटिक फ्लूइड कहा जाता है। तो इस फ्लूइड को क्या करते हैं, सुई की सहायता से या सिरिंज की सहायता से इसे अलग निकाल दिया जाता है। अलग निकालने के पश्चात जैसे ही अपन अलग निकालते हैं उसे हम क्या करेंगे, सूक्ष्मदर्शी की सहायता से उसे देखेंगे। यानी कि ऐसा समझिए हमने क्या किया, उस फ्लूइड को बाहर निकाला इंजेक्शन के माध्यम से, फिर सूक्ष्मदर्शी की सहायता से उसे बाद में अध्ययन करेंगे कि अच्छा ये भी समझो बच्चों भाई एमनियोटिक हम फ्लूइड तो निकाल रहे हैं, एमनियोटिक हम फ्लूइड को निकाल रहे हैं, लेकिन बच्चे के हमको क्रोमोसोम्स का पता कैसे लगे? खुद ही आप सोचिए भाई, बच्चा तो एमनियोटिक फ्लूइड के अंदर है, तो फ्लूइड को निकालेंगे तो उसका क्रोमोसोम्स का अध्ययन कैसे करेंगे? तो बच्चों आपको एक जानकारी और दे देती हूँ, इस एमनियोटिक जो फ्लूइड होता है उसमें इस बच्चे यानी कि इस भ्रूण का कुछ कोशिका मौजूद होता है। तो इस जब एमनियोटिक फ्लूइड को निकाला जाता है तो उसमें साथ ही साथ उस भ्रूण की भी कुछ कोशिका इसमें रहती है, तो उसमें भी निकल जाएगी। भाई सुई की सहायता से फ्लूइड को निकालोगे तो बच्चे की भी तो कोशिका निकलेगी ना, तो बच्चे की कोशिका को बाहर निकाल दिया जाता है। अब निकालने के पश्चात उसे सूक्ष्मदर्शी की सहायता से उसे अध्ययन करेंगे तो हमको पता चल जाएगा कि उसके गुणसूत्र में कोई असमानता है कि नहीं है। क्लियर है? तो ये होता है क्या, एम्नियोसेंटेसिस होता है, यानी कि हम गर्भ में पल रहे शिशु की गुणसूत्री असमानता का हम पता लगा सकते हैं। एक और बात बता दूं बच्चों, एक और बात बता दूं, एम्नियोसेंटेसिस, देखिए एक चीज और बता दूं, जैसे ये कोई महिला है, अब महिला को पता लगाना है कि जो बच्चा है जो उनके गर्भ में है, लड़का है या लड़की है, तो लड़का है या लड़की है ये पता लगाने के लिए भी इस टेक्निक का यूज किया जाता है। देखिए पहले के टाइम पे क्या होता था, इसका बहुत ही ज़्यादा दुरुपयोग होता था, इसीलिए भारत सरकार द्वारा इसके लिए कड़े निर्देश जारी कर दिए, भाई ये जारी आपको नहीं करना है, यानी कि आपको जो, अ, ये क्या करते थे, गलत उपयोग करते थे। वो पहले के टाइम क्या करते थे, भाई आपको सीधी बात है, लड़की होती थी तो लड़की होती थी तो क्या करते थे, तो भाई मार देते हैं, फेंक देते हैं, जिंदा गाड़ देंगे या फिर जिंदा जला देंगे, यही सारी चीज़ें होती थी पहले। लेकिन अब क्या हो गया है, इस टेक्निक का जो यूज़ है इसके लिए कड़े निर्देश जारी किए, भाई इसको आप यूज़ नहीं करोगे। सभी डॉक्टर को मना कर दिया गया है भारत सरकार के द्वारा कि इस टेक्निक का आप यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि हम बालिकाओं को नहीं मार सकते। भाई बालिकाओं को मारने के लिए ज़्यादातर इसका यूज़ किया जाता था, भ्रूणी जान मतलब भ्रूणी जांच के लिए इसका उपयोग किया जाता था। तो भाई लड़का है या लड़की है, लिंग का निर्धारण करने के लिए इसका यूज़ किया जाता था, जो कि क्या हो गया, अब इसे बैन कर दिया गया है। समय समय पर इसका हो सकता है उपयोग हो जब ज़रूरतें पड़ जाए। तो ये है आपका क्या, एम्नियोसेंटेसिस विधि। I hope ये आपको समझ आया होगा। ऐसे ही वीडियो आप और भी अधिक जानकारी ले सकते हैं, देख सकते हैं, परचेस भी कर सकते हैं।
तो बच्चों इस तरीके से आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। आशा करती हूँ आप लोगों को ये चीज़ें अच्छी लगी होगी। आई होप बच्चों ये चीज़ें आपको समझ आई होंगी, आप मेरे से अच्छे से पढ़ रहे होंगे, समझ रहे होंगे। तो बच्चों इसी तरीके से आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, गूगल प्ले पर जाइए, वहाँ पर Abhipsa एप्लीकेशन है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, आप वहाँ से कोर्सेज को खरीद सकते हैं। साथ ही साथ आप W W W dot Abhipsa dot in पर भी जा कर के कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। बच्चों इस तरीके से कोर्सेज खरीदने के लिए, मेरे द्वारा जो पढ़ाए गए कोर्सेज खरीदने के लिए आप मेरा जो ये कूपन कोड है सी एच वाई हंड्रेड पर उसमें आप अप्लाई करें, जिससे आपको टेन परसेंट की छूट प्राप्त हो जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप double eight two one triple zero nine eight seven पर भी जाकर आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। आई होप आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।